नमो नाराणि मैं वेजसास्त्री आचार्य पवंदत मिस्र और आप देख रहे हैं आस्तित्त टीवी जिसके माध्यम से आज मैं आया हूँ आपके घर के अंदर रखी हुई वस्टवे और आपके घर के अंदर रसोई में रखी हुई जो जो वस्टवे हैं वो आपके लिए कितनी उप्योगी साबित हो रही है और उनका आध्यात्मिक रीजन क्या है और उनकी आध्यात्मिक कड़ी क्या है आज हम बताते हैं उनहीं सब चीजों में से जो हम जिस पर कभी ध्यान नहीं देते लेकिन हमारे जीवन में सभी अनिष्टों को दूर करने वाली और हमें असांत मन से शांत करने वाली हमारे घर में रखी हुई बहुत चोटे चोटे दाने वाली पीली सरसों उस पीली सरसों के कारण बलाए, भूत, प्रेत, पिसाचादी ये सब ऐसे कैसे भाग जाते हैं, उसके घर में होने मात्र से ये सब कैसे आपके घर में अटेक नहीं कर पाते हैं, आज हमें उस रहस्य को जानना है पहले हम चलते हैं आप ध्यात्मिक अनादी काल की यागिवलिक सिक्छा पद्धिती के मात्रम से जो आज के युग में सिख्छा पद्धिती लोग पढ़ना नहीं चाहते शुनना नहीं चाहते और सबसे महतुपूर्ण यहा है कि याग गिवलिक जी ने किस कारणवस उस पीली सरसों को जो आपके घर में आपके पास आपके समख्च रखी होती है उसको किस परकार से उसका अभिमंतरण किया है और किस प्रकार से उसके द्वारा बला इबादा को दूर किया है, सबसे पहले जो उनके वो अपने गुर्देव के पास में जाते हैं, तो गुर्देव कहते हैं, ठीक है मैं तुम्हें संस्क्रत विद्याले होता है, उसमें पढ़ने की आग्या परदान करते हैं, कुछी वर् लेकर के जाते हैं राजा साथ, भोजन करवाते हैं, सब कुछ करा करके, और जैसे ही यागवलिक जी महराज घर से बाहर निकलते हैं, तो अपने बाम हस्त में, वाए हाथ में वह आप छट लेते हैं, और राजा और रानी से कहते हैं, कि आप यहां खड़े हो जाईए, उस पे उन्होंने श्रीर वर्चस्व मायु श्रे मारोगी माविदाद पौमानम में ये देद आन्यम दरम पसंबो को त्रलाबम सथ सम्मत सरम दीर घमायू स्वस्थेस्त तेर कुसलमस्त चिरायू रस्तू हे राजन हे रानी आपने आशिरबाद नहीं लिया लेकिन मैं बहुत बढ़ा अपरात किया बहुत बढ़ी गलती की है भागे भागे गुर्देव के पास आये कहा कि गुरुवर इससे आसिरबात पुनहां दिलवाईए नहीं तो हम क्या करेंगे हमें इससे आसिरबात लेना चाहिए गुर्देव उन्हें कहा नहीं माने और जब नहीं म कि ठीक है अगर जो तुम नहीं चाहते हो आश्रीबाद देना राजन को तो जितनी विद्ध्या मैंने तुम्हें पढ़ाई है वो सब विद्ध्या मुझे वापिस करते हैं उनके सामने एक ऐसा तत्या करके खड़ा हो गया आश्मान दूर हो गया धर्ती भटने लगी उनके स पिता सदा सरवधा के लिए उसके भगवान होते हैं उन्होंने गुरू को भगवान मानते हुए अपने गले में दो उंग्लिया डालते हुए उल्टी कर दी जैसे उल्टी की वो उल्टी विद्या सुरूप जो थी तो कि बहुत कंठाब गर कर रखा था उन्होंने वेद, थैसर अधिजत sudah 50503 तो आपने दिया होगा नहीं ध्यान दिया होगा तो आप इसकी जानकारी कर सकते हैं जो तीधर की विष्टा होती है वह पीली सरसों जैसी हों और पीली सरसों महां से उत्पनय होी तो राजा ने इतनी ताकत है कि भूत प्रेत पिसा चादी जो भी कुछ होंगे वो आप बाएं हाथ में रखिए और अच्छो अनम बलगा अनम पैश नभी विदम अंतम बलग मुत्किरा मिजम्में श्चियो जम्माति उन्चे काने दम अंतम बलग मुत्किरा उस प्रकार का एक बड़ा मंत रहें उससे अभिमंतृत करिए अभिमंतृत करने के बाद में दसो दिसाओं में छोड़ दीजिए किसी की भी इतनी ताकत नहीं है कि उस पीली सरसों के गेराओं के अंदर जाकर करके आपका कोई अनिष्ट कर पाए जब तक आपके पास में पढ़ी हुई अभिमंतृत की ह कोई पीली शरसों है आपके घर में है आपकी रसोई में है आपके आसपास है आपका कोई अनिष्ट नहीं कर सकता यह तार्थ अकाट्य शत्य हैं और मैं बतलाता होंगा इस आस्तित्त टीवी के मांद्यम से कि आपके रसोई में रखे हुए कौन-कौन सी और चीजे जो साथ में आपको प्रचोर धर्दान से सम्रिद्धवान कर सकती हैं आपके मन असांत को दूर करते हुए आपके घर में शांती और सम्रिद्धी प्रदान कर सकते हुए हुए दो